हेलो दोस्तों, मैं हूं खुशहाल सिंह और आप देख रहे हैं can learning point. आज की इस वीडियो में बताएंगे कि ब्रिज कोर्स के जो एग्ज़ाम होने हैं 19 मार्च से, जब एग्ज़ाम हो गए तो एग्ज़ाम सेंटर पर आपको क्या-क्या लेकर जाना है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, इसे आप ज़रूर देखें, नहीं तो आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा। तो bridge course exam center पर क्या-क्या लेकर जाना है जानेंगे इस वीडियो में। शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको क्या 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 लेकर जाना है एग्ज़ाम सेंटर पर। पहला जो आपको लेकर जाना है वो है एडमिट कार्ड, जिसे हॉल टिकट भी कहते हैं। तो ये आपको कहाँ से मिलेगा? ये आपको एन आई ओ एस की वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा हॉल टिकट, इसको ले जाना है। दूसरी चीज़ है यहाँ पर आपको आईडी कार्ड ले जाना है। ये आईडी कार्ड क्या है? थोड़े समय पहले आप लोगों को एन आई ओ एस की तरफ से एक आईडी कार्ड जारी किया गया था, तो आपको वो आईडी कार्ड ले जाना है। और तीसरा जो ले जाना है वो है आपका वन फोटो आईडी। एक ऐसी आपकी खुद की आईडी ले जानी है जिस पे आपकी फ़ोटो लगी हो, पहचान पत्र, वोटर आईडी या आधार कार्ड, इनमें से कोई भी एक आईडी आप ले जा सकते हैं। इन तीनों के बिना आपको ब्रिज कोर्स का एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा। तो प्लीज़ आप ये तीनों चीज़ इकट्ठी कर लें, इन तीनों को साथ में रख लें और एक अच्छे से पेन, ब्लू और ब्लैक दो दो पेन रख लें और ये तीनों आईडी आप ज़रूर रख लें, जिससे कि आपको कोई दिक-, दिक्कत ना हो। तो आज के वीडियो में बस यही बताना था कि आपको क्या-क्या लेकर जाना है आपके ब्रिज कोर्स के एग्ज़ाम सेंटर पर। हमारी तरफ से आप सभी को बहुत-बहुत शुभकामनाएं, आप सभी के एग्ज़ाम बहुत अच्छे हों। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।